ये कहानी है मुंबई शहर के एक जाने माने बिजनेस टाइकून विराज की, जो जिंदगी में सिर्फ अपनी दादी और अपने काम से ही प्यार करता है। विराज बेटा, आ गया तू, चल अब जल्दी से हाथ मुंह धोकर बैठ जा। और किशोर, जल्दी से खाना भी लगा दे। विराज बेटा, मैंने तुम्हारे फेवरेट राजमा चावल बनाए हैं। तुम्हें पहाड़ी राजमा बहुत पसंद है ना, इसीलिए मैंने खास हिमाचल से मंगवाए हैं। दादी, इनसे कह दीजिए कि मुझसे बात ना करे और ना ही मेरे लिए कुछ करे। ये चाहे लाख कोशिशें क्यों ना कर ले, लेकिन मेरे दिल में जगह कभी नहीं बना पाएगी, ना ही इनके सो कॉल्ड हस्बैंड। मैं किशोर भैया और बिंदिया के हाथ का बना ही खाना खाऊंगा। अरे पर बेटा, इतना कहकर विराज फ्रेश होने के लिए अपने कमरे की ओर चला जाता है। तभी उसकी सौतेली माँ मालिनी और पिता सुरेंद्र कहते हैं, सुरेंद्र, मम्मी जी, कब तक ये ऐसे ही रहेगा? इतने साल हो गए हैं, लेकिन इसने तो मेरा आज तक स्वीकार नहीं किया है। अरे गुस्सा होना और घमंड दिखाना हमें भी आता है, लेकिन यहाँ तो छोटे ही बड़ों को तेवर दिखा रहे हैं। हम्म। विराज की बढ़ती उम्र देखकर मालिनी और सुरेंद्र एक सुबह दादी से कहते हैं, अरे माँ, आपको नहीं लगता क्या कि विराज को अभी शादी कर लेनी चाहिए? कब तक ये अकेला रहेगा? हाँ मम्मी जी, दिन रात बस काम काम और काम। लाइफ में सिर्फ काम ही सब कुछ नहीं होता, प्यार और रिश्ते भी होते हैं। हाँ माँ, और वो हमारी बात कभी नहीं मानेगा, लेकिन अगर आप उसे कहोगी तो वो शादी के लिए जरूर मानेगा। प्लीज माँ। हाँ सुरेंद्र, तुम और मालिनी बिल्कुल सही कह रहे हो। वो लड़का तो बस अपने में ही उलझा रहता है, उसे भी अपनी जिंदगी में खुश रहने का और शादी करने का पूरा हक है। मैं उससे इस बारे में जरूर बात करूंगी। फिर रात में जब विराज घर पर आता है, तभी दादी उससे शादी के बारे में बात करती है। क्या शादी? हाँ विराज बेटा, अरे अभी शादी नहीं करेगा तो क्या बूढ़े होने पर करेगा क्या? पगला कहीं का। देख बेटा, शादी करने से ही रिश्ते और खानदान आगे बढ़ते हैं, इसीलिए तो जल्द से जल्द शादी कर ले, इससे पहले कि मैं चल बसूं। मुझे तेरी शादी का और तेरे बच्चों का सुख प्राप्त करना है। मुझे मेरे पोता पोती के साथ खेलना है। अरे चल बसेंगे आपके दुश्मन दादी। और दादी, अगर आपकी यही इच्छा है कि मैं शादी कर लूं तो यही सही, मैं शादी जरूर करूंगा। क्या सच में बेटा? हाँ दादी, आपकी खुशी के लिए मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। आप जो भी लड़की ढूंढोगी मैं उसी के साथ शादी करूंगा और मुझे अच्छे से पता है कि आपकी चॉइस कभी खराब नहीं होती। ठीक है बेटा, मैं आज से ही लड़की ढूंढना शुरू करती हूँ। और thank you बेटा। <laughs> लव you दादी, आपके लिए कुछ भी। लव you to मेरे शेर पुत्र। विराज के इस फैसले से सुरेंद्र और मालिनी भी बहुत खुश हो जाते हैं और अब वो दोनों दादी के साथ मिलकर विराज के लिए लड़कियां ढूंढना शुरू करते हैं। ऐसे ही एक दिन अचानक से विराज की कंपनी में कुहू नाम की एक गरीब लड़की आती है। ए लड़की, चल दफा हो जाए यहाँ से, ये एक बहुत बड़ी कंपनी है। भाई साहब, मुझे काम की सख्त जरूरत है, मुझे इस कंपनी के मालिक से मिलना है, प्लीज मिलने दीजिए ना। प्लीज भाई साहब, मैं आपसे विनती करती हूँ, मैं बहुत अच्छे से काम करूंगी। <laughs> अरे गवार और सड़क छाप लड़की, इस एवन कंपनी में क्या काम करेगी तू? कहीं और चली जा, यहाँ पर तेरे जैसे अनपढ़ों के लिए कुछ भी नहीं रखा। हम्म। <laughs> और नहीं तो क्या, अरे शक्ल देखी है क्या अपनी आईने में? बिरला ग्रुप ऑफ कंपनीज में नौकरी चाहिए मैडम को। <laughs> कुहू पर सभी हंसने लगते हैं और ये देखकर उसे बहुत ज्यादा शर्मिंदगी होती है। फिर गार्ड कुहू को धक्का मारकर उसे बाहर निकालता है, लेकिन तभी कुहू सीधे जाकर विराज की बाहों में गिरती है। अरे सर जी आप? तुम कौन हो और सबने यहाँ पर यह क्या तमाशा लगा के रखा है? अगर कोई हंसा तो मैं उसे यहाँ से फायर कर दूंगा। मुझे ऐसे एम्प्लॉइज बिल्कुल भी पसंद नहीं जिन्हें दूसरे लोगों की इज्जत करना ना आता हो। Sorry sir. और तुम भी बुद्धि, अरे ऐसे लड़की को कौन धक्का मारता है? तमीज नहीं है क्या तुझे? पहले उसकी पूरी बात तो सुन लेता। माफ कीजिए सर, गलती हो गई। सर जी आपका बहुत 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 thank you. अरे मुझे किसी ने बताया कि इस कंपनी के कैंटीन में जो लड़की काम करती थी अब वो यहाँ पर नहीं आती, इसलिए मैं यहाँ पर कैंटीन में काम मांगने आई हूँ। प्लीज साहब जी मुझे काम दे दीजिए ना, मेरी माँ को दिल की बीमारी है और डॉक्टर ने कहा है कि वो कुछ महीनों तक ही रोक सकते हैं इलाज के लिए, वरना उसके बाद माँ की जान खतरे में भी जा सकती है। प्लीज सर जी मुझे काम की बहुत ज्यादा जरूरत है। अच्छा ठीक है, तुम यहाँ पर काम कर सकती हो, वो भी अभी से, इसी वक्त। क्या?
सच्ची? Thank you thank you thank you so much sir ji. आपको भगवान हमेशा हमेशा खुश रखे। आप और आपकी बीवी हमेशा तंदुरुस्त रहे और आपको बहुत सारे प्यारे प्यारे बच्चे हो। What nonsense, जाओ काम पर लगो, इडियट। अरे कुहू तू भी ना खुशी के मारे पागल हो जाती है। जितना उनका नेक दिल है उतने ही वो सख्त भी है। चलो बाबा, मैं फटाफट काम पर लग जाती हूँ, वरना सर जी तो मुझ पर पहले दिन ही भड़क जाएंगे। कुहू अब कैंटीन में काम करने लगती है। फिर वो विराज के लिए कॉफी बनाकर उसके कैबिन में आती है। सर जी, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ क्या? हम्म, कम इन। देखिए सर जी, माना कि मैं गरीब हूँ, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि आप मुझे कमीनी बोलो। मैं कमीनी नहीं हूँ। अरे बाबा, कमीन कहा मैंने? कमीनी नहीं, कमीन मतलब अंदर आ सकती हो तुम। ओ तेरी, माफ करना है सर जी, वो मेरी इंग्लिश थोड़ी कच्ची पक्की है ना, इसीलिए गड़बड़ हो गई, माफ करना। ये लीजिए। आह, कुहू विराज को कॉफी सर्व करने जा ही रही होती है कि उतने में उसका पैर टेबल से टकराता है और सारी कॉफी विराज के ऊपर गिर जाती है। ओह शिट, अरे ये क्या कर दिया तुमने कुहू? Are you mad? अरे ऐसे कौन से सस्ते नशे करती हो तुम जो इतना लड़खड़ाती रहती हो? माफ करना सर जी, मेरा पैर टकरा गया इस मनहूस टेबल से। इस टेबल की तो ऐसी की तैसी। हम्म, सर जी लाइए इसे, आपके कपड़े मुझे दे दीजिए, मैं इन्हें धोकर देती हूँ। ये सारा काम मेरी वजह से ही हुआ है ना, लाइए इसे। अरे रहने दो अभी, मैं चेंज कर लूंगा, लेकिन आइंदा से ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए, और अगर हुई तो ऑन the spot मैं तुम्हें काम से निकाल दूंगा। मुझे एकदम डेडिकेटेड और फुर्तीले लोग चाहिए, तुम जैसे पागल नहीं। इसीलिए अपना यह पागलपन अपने घर पर छोड़कर आया करो। ठीक है सर जी, आइंदा से ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। Neighbour neighbour neighbour. What? कुछ नहीं। अरे गधेड़ी, तेरी इंग्लिश सुनकर ही आदमी तुझे अब भी काम से निकाल देगा। चुपचाप कट ले यहाँ से। फिर कुहू तुरंत वहां से चली जाती है। ये लड़की तो सच में पागल है। दादी, सुरेंद्र और मालिनी तीनों एक लड़की को फाइनल करते हैं और उनका नाम एलिना होता है। एलिना और उसके माता-पिता अब विराज को देखने उसके घर आते हैं। अरे वाह विराज बेटा, तुम्हारी कंपनी तो बहुत अच्छी और रेप्यूटेड कंपनी है। मैं भी तुम्हारे साथ पार्टनरशिप जरूर करूंगा, उसी बहाने मेरी कंपनी का नाम भी बढ़ जाएगा। <laughs> जी क्यों नहीं अंकल जी। मेरी एलिना को तुम बड़े पसंद आए हो विराज बेटा, वो इस शादी के लिए तैयार है। क्या तुम भी हो? तुम्हारा क्या कहना है? अम, वो आंटी। हाँ बेटा बोलो ना। क्या हुआ विराज, तुम्हें अगर अपना डिसीजन लेने में टाइम चाहिए तो तुम ले सकते हो। नहीं एलिना, मैं भी इस शादी के लिए तैयार हूँ। और दादी, आप लोग शादी की डेट अब फिक्स कर सकते हो। ठीक है पुत्र, बधाई हो। मैं कल ही पंडित जी को बुलाती हूँ और एक अच्छा सा मुहूर्त निकलवाती हूँ। थैंक यू विराज, मुझे अपनी वाइफ के तौर पर चुनने के लिए। You are welcome Elina. अरे विराज बेटा, तुम और एलिना एक दूसरे से अकेले में बातें कर सकते हो, शर्माओ मत। अरे नहीं आंटी, अभी मुझे एक अर्जेंट मीटिंग अटेंड करनी है, तो मुझे निकलना चाहिए। हम फिर कभी बात करेंगे। लेकिन बेटा। कोई बात नहीं मॉम, चलता है। विराज अब मेरा फियांसे बन चुका है, इससे बड़ी बात और मेरे लिए क्या हो सकती है। और विराज, हम दोनों तुम्हारे फ्री होने पर मिलेंगे, तुम अभी जा सकते हो। फिर विराज आधी में ही उठकर चला जाता है। और फिर एक रात अचानक से तेज बारिश शुरू होती है और ऐसे में कुहू घर ही नहीं जा पाती और वो बारिश में भीग रही होती है। हाय राम, इस बारिश को भी आज ही आना था क्या? मुझे घर पर जल्द से जल्द पहुंचना है, वरना माँ को दवाई देने में देर हो जाएगी। वो घर पर अकेली जो ठहरी। अरे ये तो कुहू है। कुहू, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? अभी तक घर नहीं गई क्या? ऐसे बारिश में भीगने के मजे मत लो, बहुत भारी पड़ेगा तुम पर। अबे ओए उल्लू के पट्टे, ओ तेरी सारी सारी सर जी, मैं ऑफिस के बाहर निकलते ही भूल गई कि आप मेरे सर जी हो। हाय, मैं भी क्या बकवास कर रही हूँ। सॉरी सर जी, बहुत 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 सॉरी। क्या? अरे तुम क्या पागल खाने से छूटी हो क्या? जब देखो तब कुछ भी बोलती रहती हो। अरे सर जी, वो मैं यहाँ पर फंस गई हूँ, मजे नहीं ले रही, कोई ऑटो भी नहीं मिल रहा। घर पर माँ भी अकेली ही है ना, उनकी दवाई का भी समय होने आया है। ओ गॉड, ठीक है कुहू, तुम एक काम करो, अंदर गाड़ी में आओ, मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। क्या? अरे नहीं सर जी, मैं पूरी भीग चुकी हूँ, तो फिर मैं कैसे आपकी इस चमचमाती हुई गाड़ी में आ सकती हूँ? ना बाबा ना, मुझ जैसी गरीब नाकारा लड़की आपकी इस अमीर कार में नहीं बैठ सकती। ओफो कुहू, ये तुम क्या बकवास कर रही हो? और ऐसी कोई बात नहीं है। मुसीबत के समय क्या गरीब और क्या अमीर। अब ये फालतू की बातें बंद करो और चुपचाप गाड़ी में बैठ जाओ। अब तुम इसे मेरा ऑर्डर समझो या कुछ और, I don't care. लेकिन सर जी, I said बैठो। ठीक है। फिर कुहू गाड़ी में बैठती है और विराज उसे उसके घर तक छोड़ता है। और वैसे ही दिन बीतते जाते हैं और कुहू और विराज के बीच एक अनसुने रिश्ते की शुरुआत होती है। लेकिन जब विराज के शादी का दिन आता है तभी वो अचानक से कुहू को अपने कैबिन में बुलाता है और उसे कुछ पेपर्स देता है। सर जी, ये कैसे कागज है? ये कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के पेपर्स है कुहू, इन पर साइन करो। कॉन्ट्रैक्ट मैरिज? ये कागज किसी बाहर वाले को देने हैं क्या? अरे मेरी माँ, साइन करो इन पर। देखो कुहू, मैं तुम्हारे साथ एक सौदे का रिश्ता जोड़ रहा हूँ। तुम्हें पैसों की जरूरत है ना? हाँ सर जी, मुझे मेरी बीमार माँ का इलाज कराना है, वो भी अच्छे से अच्छे डॉक्टर के पास जाकर, इसीलिए मुझे ढेरों पैसे लगेंगे। हाँ तो कर लो मुझसे शादी। ये शादी सिर्फ पांच महीनों की ही होगी, जिसके बदले मैं तुम्हें पूरे पांच लाख रुपए दूंगा। अब बताओ, मंजूर है तुम्हें? क्या आपसे शादी? लेकिन आपकी शादी तो आज है ना, वो भी किसी और के साथ। तुम उन सब की फिक्र मत करो। पर सर जी, आप तो कितने अमीर हो और ऊपर से हैंडसम भी। पूरे शहर की लड़की आपकी दीवानी है, फिर आप मुझ जैसी गरीब लड़की के साथ शादी क्यों करना चाहते हो? देखो कुहू, तुम्हें सवाल जवाब करने हैं या पैसे चाहिए? जल्दी सोचो, मेरे पास टाइम नहीं है। नहीं नहीं सर जी, मुझे पैसों की बहुत जरूरत है। मैं मैं ये शादी करने के लिए तैयार हूँ, जैसा आप कहो। Very good. फिर कुहू उन कागजों पर साइन कर देती है और वहां बिरला मैंशन में सभी लोग दूल्हे का इंतजार कर रहे होते हैं। और तभी विराज कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करके अपनी बीवी कुहू के साथ घर पहुंचता है। उन दोनों के गले में वरमालाएं देखकर सभी लोग हैरान रह जाते हैं। अब इस कहानी में आगे क्या होगा और आखिर विराज ने उस गरीब लड़की के साथ सौदे की शादी क्यों की? मिलेंगे सारे सवालों के जवाब हमारे अगले भाग में। जानने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
रोशनी अपने पति संदीप और सास प्रतिभा के साथ रहती है। एक दिन की बात है, जब संदीप छत पर बैठा होता है और बैठे बैठे मस्त जलेबियां खा रहा होता है। ये लो, और तुम तो बस बैठे बैठे ठूसते रहो। वाह वाह वाह, क्या कमाल की जलेबी बनाई है तुमने रोशनी, सच में खा कर तो बड़ा मजा आ गया। और कुछ आता भी है क्या तुम्हें? बस दिन रात चढ़ते रहते हो। एक नंबर के लुखे और नालायक पति हो तुम। अरे यार रोशनी, चिल करो ना, कितना बोलोगी? तभी रोशनी की नजर सामने की छत पर जाती है, जहाँ पर वो देखती है कि उसका नया पड़ोसी वहां पर वर्कआउट कर रहा है। हाय, क्या नजारा है! वो देखो सामने की छत पर, ये हमारे नए पड़ोसी हैं, कल ही शिफ्ट हुए हैं। मेरी नई पड़ोसन का पति तो कितना हॉट, हैंडसम और हैपनिंग है, और तुम देखो एकदम पेटूराम हो। अरे कुछ तो शर्म करो। उसे देखो, वो कितना स्मार्ट है, काश तुमसे पहले वो ही मुझे मिल जाता। हम्म। अरे धीरे बोलो रोशनी, क्योंकि माँ ने अगर तुम्हारी बातें सुन ली तो जमकर तुम पर तानों की बौछार करेगी। अरे बाबा, एक ही तो लाइफ होती है, और मुझे अपनी लाइफ में तीन चीजों से ही प्यार है। एक तो माँ है, दूसरा तुम, और तीसरा है खाना। और अगर मैं खाने में ही परहेज करता रहा तो मैं तो पूरी तरह सूख ही जाऊंगा। और वैसे भी व्यक्ति को मन से अच्छा होना चाहिए, बाहरी सुंदरता का क्या है, आज है तो कल ढल जाएगी। तुम तो बस यही कहते रहो और मेरी और अपनी जिंदगी खराब करो। हम्म, लेकिन रोशनी, उसमें बुराई भी क्या है? अगर मुझे खाना पसंद है तो तुम्हें उससे क्या प्रॉब्लम है? जाने दो, तुमसे तो बात करना ही बेकार है। हम्म, फिर रोशनी वहां से रूठ कर चली जाती है। फिर एक दिन रोशनी को उस पड़ोसन के पति का फोन आता है। हेलो, आवाज आ रही है ना मेरी? अरे हाँ भाई, आ रही है, भोंकना जल्दी। कौन बोल रहा है और क्या काम है? जी मैं आपका नया पड़ोसी बात कर रहा हूँ, विवान चतुर्वेदी। मैंने आपका फोन नंबर मोहल्ले के व्हाट्सएप ग्रुप से लिया है। क्या विवान जी आप? बताइए ना, कैसे फोन किया मुझे? वैसे मैंने आपकी बीवी से कल बात की थी, वो दूध वाले का नंबर मांग रही थी। उनसे मिलकर तो मुझे बहुत अच्छा लगा। हाँ, मेरी आयशा तो है ही बहुत अच्छी, इसीलिए मैं उससे इतना प्यार करता हूँ। How sweet. वैसे आज हम दोनों बाहर घूमने जा रहे हैं, परसों उसका जन्मदिन है ना, इसीलिए आज कुछ तोहफे और बाकी चीजें आएगी पार्सल में और हमें घर आते आते लेट हो जाएगा, इसीलिए आप प्लीज उसे अपने पास रख लेना, फिर बाद में जब हम घर आएंगे तब आपसे ले सकेंगे। I hope कि आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अरे नहीं विवान जी, मुझे क्यों दिक्कत होगी, मैं रख लूंगी अपने पास, फिर आपके घर आने पर मैं उन्हें वापस लौटा दूंगी। ठीक है Ayesha ji, thank you so much. और हाँ, वैसे पड़ोसियों को तो क्या न्योता देना, लेकिन आप अपने परिवार के साथ परसों आयशा की बर्थडे पार्टी में जरूर आना। जी विवान जी, हम लोग पक्का आएंगे। फिर रोशनी फोन कॉल कट कर देती है, जिसके बाद दोपहर तक सारे तोहफे और बाकी की चीजें डिलीवर हो जाती है और उन्हें देखकर रोशनी की आंखें फटी की फटी रह जाती है। अरे वाह, इतने सारे महंगे और बढ़िया से तोहफे हैं। सच में विवान तो अपनी बीवी से बहुत प्यार करता है। वो तो बार-बार फोन पर भी बस मेरी आयशा मेरी आयशा ही करता जा रहा था और एक मेरा पति है। हाँ, फिर जब विवान घर आता है तब रोशनी उसे वो सारे गिफ्ट दे देती है और रात होने पर वो अपनी रसोई की खिड़की में खड़ी रहकर दूरबीन लगाकर विवान और आयशा के घर को देखती है, जहां पर विवान आयशा को बड़े ही प्यार से अपने हाथों से खाना खिला रहा होता है। वाह, ये आदमी तो अपनी बीवी के लिए मजनू बना बैठा है और ये दोनों साथ में कितने सुंदर लग रहे हैं और वो भी उसे कितने प्यार से खिला रहा है। काश मेरी किस्मत में भी इस संदीप की जगह पर ऐसा ही कोई हैंडसम और केयरिंग पति होता तो मेरी लाइफ भी कितनी सुंदर होती। फिर दो दिन बाद रोशनी और संदीप आयशा की बर्थडे पार्टी में जाते हैं, जहां पर विवान आयशा को सबके सामने डायमंड रिंग गिफ्ट करता है। Wish you many many happy returns of the day my sweetheart. ये रिंग तुम्हारे लिए। Oh my God, thank you so much baby. You are most welcome Ayesha, I love you. I love you too Vivaan. देखो संदीप, इसने अपनी बीवी के लिए डायमंड की रिंग लाई है, ना जाने तुम मुझे कब दोगे। बहुत जल्द दूंगा रोशनी, तुम टेंशन मत लो। अरे क्या टेंशन नहीं लूं, मेरी लाइफ की सबसे बड़ी टेंशन तो तुम ही हो। फिर थोड़ी देर बाद में सारे कपल्स डांस करने लगते हैं, तभी रोशनी और संदीप भी डांस करते हैं, लेकिन संदीप की वजह से रोशनी धड़ाम करके कोने में गिर जाती है और उस पर सभी लोग खूब हंसने लगते हैं।
जिस वजह से उसकी काफी बेइज्जती हो जाती है। <laughs> अरे कैसा पति है ये, बीवी के साथ डांस कर रहा है या कुश्ती लड़ रहा है? <laughs> और नहीं तो क्या, बेचारी इसकी बीवी। <laughs> ओ नो, आप ठीक तो हो ना रोशनी? हाँ ऐशा, मैं ठीक हूँ। I am really sorry Roshni, मैं तो बस तुम्हें हल्के हाथ से ही घुमा रहा था। लेकिन संदीप भाई, अगर आपको डांस करने आता ही नहीं तो आपने किया ही क्यों? अब देखिए, रोशनी जी की कमर पर चोट आ गई है। रोशनी उस वक्त संदीप से कुछ भी नहीं बोलती और वो अपने घर चली आती है। Roshni, I am really sorry Baba, please ऐसे चुप मत बैठो, कुछ तो बोलो यार। अरे तुम चुप रहो, एक नंबर के नालायक पति हो तुम। अरे तुम्हें तो ठीक से डांस भी करने नहीं आता, बस खाने के लिए पैदा हुए हो, और तो कोई काम तुमसे होने से रहा। मुझे माफ कर दो रोशनी, लेकिन मुझे सच में नहीं लगा था कि तुम गिर जाओगी। अरे चुप रहो, मेरा तो नसीब ही खराब है जो मेरी शादी तुमसे हो गई। अरे उस पड़ोसन के पति को देखो, वो उसका कितना ख्याल रखता है, उसे अपने हाथ से खाना खिलाता है, उसकी हर एक छोटी खुशी का ध्यान रखता है। और एक तुम हो जो मुझे टेंशन और थकान के अलावा और कुछ भी नहीं देते। अरे ओ निठल्ली, ज्यादा बकर बकर मत कर, वरना जबान काट कर फेंक दूंगी तेरी। मेरे बेटे ने जानबूझ के धक्का नहीं दिया तुझे। उसका हाथ अगर ढाई किलो का है तो वो बेचारा भी क्या करेगा उसमें। और तुझे तो उसकी बस गलती ही दिखाई देती है, लेकिन उसने तेरी खुशी के लिए डांस ना आने के बावजूद भी तेरे साथ डांस किया है। उसने तेरा दिल रखा और उसका ये भाव तुझे नहीं दिखाई दिया। एक नंबर की गधी और बेवकूफ है तू, और तेरी यही सजा है कि तू अब इसी टूटी कमर के साथ घर के सारे काम करेगी। हाँ हाँ, आपसे तो और मैं क्या ही उम्मीद कर सकती हूँ माँ जी। आपको तो बस अपने बेटे की अच्छाई ही दिखाई देती है। बहू तो वैसे भी मुफ्त की नौकरानी ही होती है ना। हम्म, उन दोनों के साथ झगड़ा करके रोशनी आराम से ब्लैंकेट ओढ़कर सो जाती है। फिर एक दिन जब रोशनी बाजार में सब्जी खरीदने जाती है, तभी उसे वहां पर विवान दिखता है जो घर के लिए सब्जी खरीद रहा होता है। अरे रोशनी जी, आप यहाँ पर, और अब आपकी तबीयत कैसी है?
जी विवान जी, अभी मैं ठीक हूँ। मैं तो बस घर के लिए सामान और कुछ सब्जियां लेने आई थी। आप भी यहाँ पर सब्जियां लेने आए हो क्या? हाँ रोशनी जी, आज आयशा का आराम करने का मन है, इसीलिए मैं ही सब्जियां ले रहा हूँ। उसे ये लौकी की सब्जी बहुत पसंद है, इसीलिए आज तो मैं उसके लिए यही बनाऊंगा। क्या बात है विवान जी, आप आयशा के लिए खाना भी बनाते हो? हाँ रोशनी जी, मुझे अपने हाथों से खाना बनाकर आयशा को खिलाना बहुत अच्छा लगता है और उसे भी मेरे हाथ का खाना बहुत पसंद आता है। ये तो बड़ी अच्छी बात है विवान जी, मानना पड़ेगा आप एक आइडियल हस्बैंड हो। <laughs> जी शुक्रिया, लेकिन मेरी आयशा भी एक आइडियल वाइफ है, इसीलिए हम दोनों के बीच इतना प्यार बना हुआ है। फिर रोशनी सब्जियां खरीदने लगती है, तभी उसे संदीप का कॉल आता है। बको, क्या हुआ, क्यों फोन किया तुमने? अरे रोशनी, आज शाम को तुम दम आलू की सब्जी और रोटी बनाना, वो भी कसूरी मेथी और ढेर सारे मसाले डालकर, और वो पुदीने की शिकंजी भी बनाना। उसका वीडियो मैंने तुम्हें भेज दिया है, सेम टू सेम वैसे ही बनाना। तुम तो बस ऑर्डर ही देते रहो। यहाँ वो पड़ोसन का पति बाजार में अपनी बीवी के लिए तपती धूप में सब्जियां खरीद रहा है और अब घर जाकर वो उसके लिए खाना भी बनाएगा। और एक तुम हो जो मेरे लिए सब्जी खरीद कर बनाना तो क्या, मेरे साथ कभी बाजार में सब्जी का थैला भी नहीं पकड़ते। नॉनसेंस कहीं के। रखो फोन। फिर रोशनी गुस्से में फोन कॉल कट कर देती है, जिसके बाद संदीप तय करता है कि वो उसकी बीवी के लिए सरप्राइज प्लान करेगा। फिर वो अपनी माँ की मदद लेकर रोशनी के लिए एक प्यारा सा गिफ्ट और घर पर उसकी पसंद की डिश बनाता है। ओ my God, ये सब क्या है संदीप? मैं कोई सपना तो नहीं देख रही ना? अरे नहीं रोशनी, ये सब मैंने तुम्हारे लिए ही किया है। ये देखो तुम्हारी मनपसंद डिश, खाओ ना इसे। फिर जब रोशनी वो खाना चखती है तभी, ईयो, और ये नूडल्स और सैंडविचेस कितने घटिया बने हैं। आज तक मैंने ऐसा खाना कभी नहीं खाया। और ये क्या लेकर आए हो तुम? ये बैग और ये ड्रेस, ये सब मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। क्या यार, सारा मूड खराब कर दिया तुमने तो। मुझे लगा था कि मेरे ताने सुन सुनकर थोड़ा तो तुम में सुधार आ जाएगा, लेकिन नहीं, कुत्ते की दुम तो हमेशा टेढ़ी की टेढ़ी ही रहेगी। ये कहावत भूल बैठी थी मैं। लेकिन रोशनी, ये सब मैंने सिर्फ तुम्हारे लिए ही किया है और पूरे दिल से किया है। वो तो दिख ही रहा है कि कितने प्यार से और दिल से किया है। झूठे कहीं के।
बस बहुत हुआ बहू, आजकल तू बहुत ज्यादा बोल रही है। अरे मेरे बेटे ने अपनी ऑफिस की छुट्टी लेकर तेरे लिए इतनी धूप में शॉपिंग की और घर आकर रसोई में दो से तीन घंटे पसीना बहाकर ये सारे पकवान बनाए और तू कह रही है कि झूठा है ये। अरे भले ही इसने तेरे लिए जो भी लाया है वो तुझे ना पसंद हो, उसके सारे पदार्थ बेस्वाद बने हो, लेकिन तू यह सब देखने की जगह पर अपने पति का प्यार देखना, इसके अच्छे गुण गिन लेती। नालायक कहीं की, तुझे तो बस दूसरों का प्यार ही दिखाई देता है, लेकिन अपने पति का प्यार तो कभी देखती ही नहीं तू। हर किसी को प्यार जताना नहीं आता बहू, लेकिन उसमें भी अगर कोई जताता है तो तुझे उसकी कदर करनी चाहिए।
और रोशनी, तुम तो मेरी तुलना हमेशा उस विवान से करती हो, लेकिन तुम्हें भी समझना होगा कि मुझ में और उसमें काफी अंतर है। हम दोनों की प्रायोरिटीज भी अलग-अलग है। अरे मुझे तो खाना पीना कितना पसंद है और अभी-अभी मैं तुम्हारी बातें सुनकर अपने आप को फिट रखने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन एकदम से थोड़ी ना सब कुछ हो जाएगा, उसमें थोड़ा टाइम तो लगेगा ही ना।
और किसी से प्यार उसके मन को देखकर किया जाता है, ना कि उसके तन को देखकर। और हर किसी का प्यार जताने का और दिखाने का तरीका अलग होता है बहू।
और तुम तो हमेशा उसे एक आइडियल हस्बैंड कहती हो ना, तो आज तुम मेरी बात भी सुन लो कि उसकी बीवी भी एक आइडियल वाइफ है, क्योंकि उसकी बीवी भी उतनी ही सुंदर, उतनी ही केयरिंग और उतनी ही दिलदार है। लेकिन तुम्हें देखो, तुम्हारे मुंह पर चौबीसों घंटे बारह बजे होते हैं। अरे अगर तुमसे दो मीठी बातें करने जाओ तब भी तुम कड़वे ताने ही देती हो। प्रतिभा और संदीप की ये बातें सुनकर रोशनी को बहुत बुरा लगता है और वह बहुत भावुक हो जाती है। मुझे माफ कर दो संदीप, मैंने हमेशा तुम्हें उस पड़ोसन के पति से कंपेयर किया है, लेकिन कभी तुम्हारी अच्छाई देख नहीं पाई और कभी तुम्हें वो सब करने का मौका ही नहीं दिया। बस अपने मुंह से जहर उगलती रही। लेकिन आज मुझे समझ आ चुका है कि तुम कितने अच्छे और सच्चे हो। I love you Sandeep, तुम सच में एक आइडियल हस्बैंड हो। आज तक मैंने तुम्हें कितने ताने दिए, लेकिन तुमने मेरा कभी तिरस्कार नहीं किया। मैंने तुम्हें समझने में देर कर दी संदीप, मुझे माफ कर दो। फिर संदीप और प्रतिभा रोशनी को माफ कर देते हैं, जिसके बाद वो तीनों खुशी से साथ रहते हैं।
ये माँ और पापा तो भैया भाभी के लिए कितना खर्चा करते हैं, मेरे लिए कुछ पैसे बचाए हैं कि नहीं क्या पता। अभी तो मेरी शादी भी बाकी है, शादी के बाद तो मैं पराई हो जाऊंगी ना। लेकिन नहीं, मैं भी कम नहीं हूँ, मैं अपना हक लेकर ही रहूंगी। फिर रीना अपने माता पिता को अपने भाभी और भाई के खिलाफ भड़काना शुरू करती है और उसके लिए वह चुगली करती है। अरे माँ, क्या आपको पता है करण भैया ने आपके फेवरेट दुकान से साड़ी लाई है। अरे वाह, क्या बात कर रही है तू। मेरा करण भी ना मुझे खुश करने के लिए कुछ ना कुछ करते ही रहता है। अरे माँ, भैया ने आपके लिए नहीं, अपनी महबूबा के लिए साड़ी लाई है। यही तो बताने आई हूँ मैं आपको कि आपके फेवरेट दुकान में जाकर भी उन्होंने आपके बारे में तनिक भी नहीं सोचा। क्या? ये करण ने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। शारदा अब करण से कटी कटी सी रहने लगती, जबकि असल में करण की बीवी नव्या को वो साड़ी किसी और ने दी होती है, लेकिन रीना बड़ा चढ़ाकर चुगली करती है। अरे माँ, जरा वो सलाद तो देना। तुझे भगवान ने दो हाथ दिए हैं ना, तो खुद ही ले ले। ये आपको क्या हो गया है माँ, आप ऐसी बातें क्यों कर रही हो? शारदा कोई जवाब नहीं। फिर एक वो अपनी भाभी के पास जाकर चुगली करती। अरे भाभी, आप तो कितना अच्छा खाना बनाती हो, फिर भी पता नहीं क्यों माँ को आपके हाथ का खाना पसंद ही नहीं आता, बस कोई ना कोई कमियां निकालती रहती है। क्या माँ जी ने ऐसा कहा? ये सास तो होती ही ऐसी है, रसोई में कितनी भी मेहनत करो लेकिन बदले में ये सब सुनना पड़ता है। अब नव्या रीना की बातें सुनकर रसोई में खाना ही नहीं बनाती। अरे नव्या बहू, मेरी दवाइयों का टाइम हो गया है, अब तक तुमने मुझे कुछ खाने भी नहीं दिया। कब से देख रही हो, तुम तो फोन में ही लगी हो। हाँ माँ जी, बना दूंगी कुछ ना कुछ। वैसे भी इतनी मेहनत करके इस घर में खाना बनाने का कोई मतलब नहीं, किसी को भी कदर नहीं है। आपको तो बस नाम रखने आता है और बस बुराइयां करनी आती है। अरे नव्या बहू, ये सब तो क्या कह रही है, तेरा दिमाग तो सही है ना? हाँ माँ जी, मेरा दिमाग तो एकदम सही है, लेकिन आपका दिमाग बढ़ती उम्र के साथ खराब हो गया है और कुछ नहीं। इतना बोलकर नव्या वहां से गुस्से से चली जाती। रहने दो माँ, भाभी को आपकी कुछ भी नहीं पड़ी। अरे अगर भैया ही इन्हें इतना सर पर चढ़ा कर रखेंगे तो फिर ये हमसे तो ऐसे ही बात करेगी। ये सारे तो बहाने हैं खाना ना बनाने के, और कुछ नहीं। हाँ रीना बिटिया, तू एकदम सही कह रही है। ये करण और नव्या बहू दोनों का रवैया दिन ब दिन बदलते ही जा रहा है। पता नहीं क्या हुआ है इन्हें। फिर एक रोज जब नव्या के माता पिता की एनिवर्सरी होती है, तभी करण और नव्या दोनों उन्हें बड़े बड़े गिफ्ट्स देते हैं। ये देख रीना जाकर अपने माता पिता से चुगली करती है। ये देखिए माँ पापा, कैसे दोनों ने व्हाट्सएप पर स्टेटस लगाया है। आज भाभी के माँ पापा की एनिवर्सरी है ना, इसीलिए। लेकिन आप दोनों की एनिवर्सरी को तो कुछ भी नहीं लगाया और ना ही कोई गिफ्ट दिया, लेकिन अपने सास ससुर को बड़े बड़े तोहफे दिए जा रहे हैं। हमारा करण तो सच में बदल गया है। सच में, जब से नव्या उसके जीवन में आई है तब से वो हमें भूल चुका है कि हम भी उसके जीवन में एक अहम हिस्सा है। असल में तो ये दोनों तोहफे भैया भाभी ने नहीं बल्कि भाभी के छोटे भाई ने दिए हैं, लेकिन स्टेटस के जरिए मैंने माँ पापा को कितना अच्छा बेवकूफ बनाया। <laughs> रीना अपनी चुगलियों से करण और नव्या को अपने माँ पापा की नजरों में गिराने की कोशिश करती ही रहती। एक दिन रीना अपने भाई के पास जाती है। अरे भैया, आपने चश्मा बनवाने के लिए पापा को पैसे क्यों नहीं दिए? उन्होंने तो खुद ने ही बना लिया चश्मा अपने पैसों से। क्या ये तुम क्या कह रही हो? पापा तो हमेशा पैसे मुझसे ही लेते हैं, लेकिन इस बार उन्होंने ऐसा क्यों किया? शायद उन्हें आपके ऊपर बोझ ना बनना हो, इसीलिए। और वैसे भी पापा कह रहे थे कि आप तो नव्या भाभी और उनके परिवार वालों में ही बिजी रहते हो, आपको तो अपनी माँ पापा की कुछ पड़ी ही नहीं है। ऐसी कोई बात नहीं है। फिर करण अपने पापा के पास जाता है। पापा, आपने चश्मा बनवाने के लिए मुझसे पैसे क्यों नहीं लिए? अरे उसमें क्या हुआ बेटा, मैंने तो यूं ही नहीं लिए, पेंशन के पैसे थे मेरे पास तो मैंने उसी में से मेरा चश्मा करवा लिया। हाँ पापा, मैं सब समझ रहा हूँ। तुझे जो समझना है समझ ले, हमें भी सब समझ आता है। रीना की साजिश अब कामयाब होने लगती है और घर में कलेश होने लगता है। शारदा और हरिकेश करण के माता पिता उससे ठीक से बात भी नहीं करते थे। फिर एक दिन रीना सुनती है कि ऑफिस प्रमोशन के गिफ्ट में करण को नया टीवी मिलने वाला है। तभी इस बात को मिर्च मसाला लगाकर वो शारदा से चुगली करने जाती। अरे माँ, आपको पता है क्या, भाभी भैया से अपने बेडरूम में टीवी लगवाने के लिए कह रही थी, क्योंकि आप उन्हें ठीक से टीवी नहीं देखने देती और आपके कारण उनका जीना दुश्वार हो रहा है।
क्या ये सब कहा उस चुड़ैल ने? अब तो मैं उसे हॉल में टीवी देखने ही नहीं दूंगी। जितना टीवी देखना है अपने रूम में ही बैठकर देखे।
कितनी गलत सोच है बहू की। अरे शारदा तो दिन में बस दो सीरियल ही देखती है, बाकी सारा दिन तो नव्या ही टीवी चलाती है, और उसके बावजूद भी वो अपने पति से ये घटिया बातें कर रही थी।
अब वो तो आपके ही बहू और बेटा है पापा। अब आप दोनों समझ जाइए वक्त के साथ साथ कैसे बदलाव हो रहा है उन दोनों में। फिर घर में नया टीवी आने के बाद बाप बेटे और सास बहू में फिर से मतभेद हो जाते हैं। एक दिन की बात, नव्या और करण अपने दोस्त के पास जाते हैं, लेकिन आते हुए उनका फिल्म देखने का प्लान बन जाता है और रीना उन्हें थिएटर के बाहर देख लेती है। चलो जल्दी से इनकी फोटो खींच लेती हूँ, फिर घर जाकर माँ और पापा को ये फोटो दिखाकर जम के चुगली करूंगी। फिर रीना उनकी फोटो खींचती है और घर जाकर वो फोटो अपनी माँ पापा को दिखाती है। देखो पापा, घर में तो कितना मुंह बनाते हैं, रूठे रहते हैं और बाहर जाकर दोनों कितना एंजॉय करते हैं। इस मूवी में तो सनी देओल है, पापा के फेवरेट हीरो। अगर भैया को थोड़ी सी भी कदर होती तो वो आपको फिल्म दिखाने ले जाते और माफी भी मांगते।
हाँ रीना, तू एकदम सही कह रही है। हाँ रीना,
नव्या भाभी के आने के बाद ही उनके तेवर बदले हैं। मैं तो अब भी कहती हूँ उन्हें घर से बाहर ही निकाल दो, तब जाकर उनकी अकल ठिकाने आएगी।
हाँ रीना, अब मैं यही करूंगा, बस अब बहुत हुआ, मेरे घर में ये सब नहीं चलेगा।
फिर रात होने पर नव्या और करण घर वापस आ जाते हैं।
जिस रास्ते से आए हो उसी की ओर लौट जाओ, क्योंकि अब तुम दोनों के इस घर में कोई जगह नहीं है।
हाँ, जिन बच्चों को हमारी परवाह नहीं, हमारी कदर नहीं है, हम उन्हें अपने घर में पनाह नहीं देंगे।
वाह, बहुत ही अच्छा सिला दिया है आपने हमारे प्यार का। हमने तो हमेशा से ही सच्चे मन से आप दोनों से प्यार किया है, लेकिन शायद हमारी ही गलती थी वो।
कितना सच्चा प्यार और कितना झूठा, ये सब हमें अच्छे से पता है।
करण, चलो यहाँ से, जिस घर में हमारी इज्जत ना हो हम वहां पर नहीं रुकेंगे। हाँ हाँ, जाओ जाओ, बहुत से लिए तुम्हारे रोज रोज के बदलते रवैये।
फिर नव्या और करण दोनों अपना सामान लेकर घर छोड़कर चले जाते हैं और ये सब देखकर रीना के कलेजे में ठंडक पड़ती है। आखिरकार जो मैं चाहती थी वही हुआ, अब भैया नहीं है
अब सिर्फ मेरा ही राज है और अब सारी जायदाद मेरे ही नाम होगी। लेकिन करण और नव्या के जाने के बाद शारदा और ऋषिकेश बहुत दुखी होते हैं। वो बेचारे दिन रात रोते रहते हैं और घर की रौनक ही चली जाती है। ये सब क्या हो गया जी, हमने क्या कमी रखी थी करण के प्यार में? हाँ शारदा, बहुत बुरा किया उसने हमारे साथ, सच में बहुत दुख हो रहा है मुझे। काश वो दोनों सही से रहते यहाँ पर। अब हम क्या कर सकते हैं, हमारे बच्चे हमसे दूर हो गए हैं। अपने माँ पापा को यूं दुखी देखते रीना को बहुत बुरा लगता है और उसे अपनी गलती पर बहुत शर्मिंदगी महसूस होती है और वो अपने माता पिता को सारी सच्चाई बताती है कि ये सब किया कराया उसी का है। क्या ये तूने किया है? हाँ माँ, मुझे लगा जब मेरी शादी हो जाएगी तब मुझे जायदाद में से कुछ भी नहीं मिलेगा और सारी जायदाद भैया और भाभी को मिल जाएगी, और इसीलिए मैंने उन दोनों को घर से बाहर निकालने के लिए आपसे चुगली करना शुरू कर दिया और आप दोनों को उनके खिलाफ खूब भड़काया। रीना, ये तुमने बहुत गलत किया है। अरे हमारी जितनी भी जायदाद है उसमें तुम दोनों का बराबर का हिस्सा है। अरे तुम्हें नहीं देंगे तो और किसे देंगे? तुमने ये सोच भी कैसे लिया कि हम तुम्हें कुछ भी नहीं देंगे? जितना करण हमारा बेटा है उतनी ही तुम हो। लेकिन मुझे तुझसे ये उम्मीद नहीं थी रीना, तूने सच में बहुत गलत किया है। मुझे माफ कर दो माँ, जायदाद के लालच में मैं अंधी हो गई थी, लेकिन अभी नहीं, अभी मैं सब कुछ ठीक करूंगी। फिर रीना अपने भाई और भाभी के पास जाती है और उनसे माफी मांगकर उन्हें घर वापस लाती है और इस तरह अंत में पूरा परिवार एक हो जाता है और खुशी से साथ रहने लगता है।